तो उससे पहले हम बात कर लें दिस्प्ले के तो यहामको 6.4 इंच की 1.5 KP OLED LTP दिस्प्ले देनों मिलते हैं जो के कमाल की डिस्प्ले है No Doubt 120 Hz का रिफरेश्ट देनों मिलता है वन से लेकि 120 Hz का एड़ेटीर रिफरेश्ट आपको देनों मिल जाएगा थ्री थाउजन नेट्स की पीक पैटर देरों मिल जागी यानि अगर आप आप आउड़ यहां पर कुछ भी उज़ करते हैं तो स्किन काफी जो है विजिबल रहेगी बात के स्पेसिफिक्शिंग तो यहां को मिलता है मिडिया टेक की तरफ सेने वाला मिडिया टेक 7300 जो के अच्छा चिपसेट है काफी पारफूल चिपसेट है यह सेम चिपसेट अभी आपने IQZN9S में देखा हुगा और हाली में यह तरफोर्मस आपको यहां निकल कर देगा रहां यहां आपको एक वैरेटे मिलता है 8GB मिलता है 256GB का UFS 2.2 3.1 होता तो अच्छे बात थी लेकिन 2.2 भी से हम यहां पर काम चला लेंगे 4310MH की बैटरी देहनों मिल जाती है फिसका सीन यहां पर नहीं है तो गेम मैं करता हूँ गेम सेंट्रिक फोन लेने वाले हो तो आई थिंग यहां आपको थोड़ा निराश होना होना पड़ सकता है अगर आप 23 जारू पर दे रहे हो तो बात करें ओपनिक सिस्टेम के तो यहां आपको आउटो बोक्स एंडु अब देखो कंपनी तो वादा कर रही है लेकिन क्या आने वाले पांच एंडुर नैंटिन तक क्या यह चिपसेट देना पारफुल है कि एंडुर नैंटिन तक जो है इसको स्पोर्ट कर पाएगा वह एक बड़ा कोशन है तो यहां को ट्रिपल कैमरा साथ देनों मिल जाता ह यह इस फोन की सबसेट नहीं लेते हो या अठाजार में रियल्मी टर्बो शाय नहीं लेते हो और आपको एक पैसा जो है आपका सेफ होसकता है बात रहें को एक आपको 5G के 14 बैने दिनों मिल जाएंगे डियोल 4G वोल्ट मिल जाएगा वाइफाइगा वाइफाइश इमल यहां आपको 1.5 की पी ओलोड डिस्प्ले देनों मिल रही है तो आपका जो मेडिया कंसेप्शिन हो काफी अच्छा होगा एश्डियर का स्पोर्ट देनों मिलेगा यूटूब पर नहीं मिलेगा और डॉल्मी एटम का यहां पर स्पोर्ट देनों मिलता है sound quality के अंदर तो अब कोशन आता है कि आपको कौन सा फोन लेना चाहिए देखको आपके पर तीन ओफ्शन है एक तो रियल्मी नार्जो सेवंटी टर्बो जिसे आप और सेकेंड आपका आपका आईक्यू जैडना एज फिफ्टी नियो तीनों में जो है सेम ही चिप्सेट देनों मिलता तो अगर आपकी में फोकस प्रफॉमेंस है आप बीजी में खेलना चाहते हो नाइटे एफ्रेस के ऊपर तो जो है आप अठाना जार में जासते है नीयल्मी नाजो सेवंटी टर्बो फाइजी की तरफ से जापको आपको आपको इसका एंटेनों स्कोर साड़े साथ अलाग है और जो बाकी चिपसेट के अंदर जो है सेम चिपसेट का जो है एंटे टू स्कोर साड़े चेले खाया है तो यहां आपको प्रफॉमेंस अच्छी मिलेगी रियल मी नाजो सेवंटी टर्बो के अंदर अगर आपका मेन फोकस प्रफॉमेंस के उपर है अगर आप एक कैमेरा सेटप मिलेगा जिसमें आपको अल्टावर्ड लेंस भी मिल देखने को मिल रहा है तो वह एक यहां पर एक अच्छी चौइस हो सकती है तो यह आपके उपर डिपैंड करता है अगर आप बेज़े माई के लिए गेम मोबाइल ले रहे हो तो आप चास्ते रियल मीन सेंटी की तरफ अधरवाइस आपके पास जो है मोटर लोगा एज फिफ्टी नियों काफी वैल्ली फर मनी प्रवाइड करवाएगा अच्छी डिस्प्ले के साथ और अच्छे कैमेरा सेटप के साथ